ताज महल का माबल आज भी चमकता है, पता है क्यों? क्योंकि वो मकराना माबल से बना है क्योंकि वो मकराना चगडूंगरी मारबल की सलेव है इसकी जो लेंट है 6.5 है, हाइट जो है 2.5 है, सिंगल लोट है जो 800 इसकोर फिट का लोट है जो क्वालिटी है, मकराना चगडूंगरी मारबल की क्वालिटी है और ये मेटरिल जो है अभी अनपॉलिष्ट है और आप इसका एक पिस देख पा रहा है बट ये मेटरिल जब आप इसका पूरे डिजाइन देखते हैं तो आपको पता चलेगा कि इसका किस तरीके से पूरा पेटर्न या फिट डिजाइन क्रिएट हो रहा है जैसे मैंने 6 पिसे डिस्पले किये तो आगे सागे डिजाइन क्रिएट होता जाएगा तो आपको आइडिया होता जाएगा अब ये आप गोडाउन देख पर हैं टोटल 10 बिगा के अंदर है और यहां पर आपको मकराना मरबल देखने को मिलेगा अब ये हमने इसका डिस्पले किया तो आप आइडिया ले सकते हैं कि ये क्वालिटी किस तरीके से है किस तरीके से इसका डिजाइन क्रिएट हो रहा है तो इसका जो डिजाइन है काफी यूनिक डिजाइन है क्योंकि आप देख सकते हैं white के अंदर black lining का round shape के अंदर किस तरीके से पूरा डिजाइन क्रेट हो रहा है जैसे अभी राखी का time है तो आप यह देख सकते हैं पूरी एक राखी pattern बन रहा है जो राखी की डिजाइन होती है वही पूरा डेजाइन क्रेट हो रहा है तो यह सब यूनिक है आपके और मेरे हाथ में नहीं है कुद्रत ने जो दिया यह जमीन के काफी चीज के अंदर पॉलिस आने वाली है और काफी अच्छा इसका डिजाइन का गेट अप आने वाला है अभी तो आप रफली देख रहे हैं जब यह मेट्रियल कंप्लीट आगे से आगे और ज्यादा डिजाइन बनेगा और ज्यादा पीसेस लगेंगे उसके बाद मेट् क्रिश्टल के साथ में है तो बहुत ही अच्छा इसका लुक देखने को मिलेगा कभी लाइप सीलक भी तो डिजाइन काफी अच्छा है और कि difficult के हथा साथ क्वैए पर दब हो करके इसकी प्राइज भी जान सकते हैं और इस मेट्रियल गोर्डर भी करते हैं पर इस तरी को lonely जाना goals करने कहें फ्राइइस नहीं कि एकडम नजदिक से मैं को क्वालिटी फोकस करके दिखा रहा कि आपको आईडिया हो जाएगा कि हम हमारी गोडाउन पर किस तरीके सेक्चुल क्वालिटी मेंटेन करके चलते हैं ऐसा नहीं है कि चकडूंगरी सिर्फ नाम है और सुका जो एकदम ग्लेज वाला मेट्रेल है वेसा ही है मतलब इसके अंदर ग्लेज है वो काफी बराव है आप चाहें तो इस मेट्रेल का आराम से सेलेक्शन कर सकते हैं बाकि डिजाइन आपके सामने है आपकी चोईस के उपर है एंड आप इसे आराम से परचेस कर सकते हैं तो आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और आपको ये वीडियो